हे दोस्तों, स्वागत है एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। मेरे पास आ गया है redmi note 13। आज की इस वीडियो में इसका Unboxing करने वाला हूं और बताऊंगा ये फोन कैसा है, बाय करना चाहिए फिर नहीं करना चाहिए। वैसे ये फोन मुझे कल ही मिल गया था, बट मैंने सोचा जो है एक दिन इस्तेमाल कर लेता हूं, फिर आपको जो है एक Unboxing और Review देता हूं। Unboxing की बात करें तो Unboxing मैंने फटाफट से किया है। पहले बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो देखो अमेज़न पे तीन वेरिएंट इसका देखने को मिलता है। बेस वेरिएंट है छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी, जिसका प्राइस है सत्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए, जहां पर हजार रुपए का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और एक वेरिएंट है आठ जीबी दो सौ छप्पन जीबी, जिसका प्राइस है उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए और वहां पर भी हजार रुपए का ही डिस्काउंट देखने को मिलेगा। और एक वेरिएंट है बारह जीबी दो सौ छप्पन जीबी, जिसका प्राइस है इक्कीस हजार नौ सौ निन्यानवे, वहां पर भी हजार रुपए का ही डिस्काउंट मिलेगा। तो मैं आपको सजेशन दूंगा यार, बेस वेरिएंट की तरफ चाहिए, इतना प्राइस लगाना है तो पोको का अभी जो है नया फोन आने वाला है एक्स सिक्स, वो फोन काफी बेहतर है और वो फोन मैं बाय करूंगा और उसका भी एक Review दूंगा। वो फोन जो है आपको चौबीस हजार में काफी बढ़िया स्पेक्स देने वाला है। फिलहाल उसके लिए भी वेट कर लीजिएगा। अभी बात करते हैं यहाँ पर जो है बॉक्स पैकेजिंग की। तो देखो यार, अमेज़न से आया था तो मैं रिस्क लेना नहीं चाहता था, तो कैमरा के सामने ही मैंने जो है उसको पूरा अनबॉक्स किया, चीड़ फाड़ किया। अनबॉक्स करने के बाद हमें जो है फोन देखने को मिल गया। बाकी फोन के बॉक्स को बात करें तो पूरा रेड कलर का बॉक्स है, एकदम जो है लाल लाल एकदम दिखता है, जहां पर redmi note 13 वगैरह लिखा गया है। पीछे की तरफ सारे स्पेक्स देखने को मिल जाएंगे, ऊपर की तरफ आपको सार वैल्यू देखने को मिल जाता है। सार वैल्यू इंडिया के हिसाब से लिमिट में है। बाकी प्राइस मैंने आपको पहले ही बता दिया था। फिलहाल करते हैं बॉक्स को फटाफट से ओपन। बॉक्स ओपन करते ही सबसे पहले हमें एक और रेड कलर का बॉक्स देखने को मिलता है, जिसके अंदर हमें देखने को मिल जाता है सिम इजेक्टर टूल। उसके बाद यहाँ पर क्विक मैनुअल गाइड, उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है ये सिलिकॉन केस जो कि ब्लैक कलर का है। और यार टेक्सचर वाइज ये काफी बढ़िया है, क्वालिटी वाइज काफी बढ़िया है। फोन पे लगाकर जो है ये फोन को काफी बढ़िया लुक देता है, बट अनफॉर्चुनेटली फोन का जो लुक है वो छिप जाता है। बाकी यहाँ पर जो है उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है फोन। फोन की बात करें तो यार फोन देखने में काफी मस्त है। बाकी फोन की तरफ आएंगे बाद में और देखते हैं बॉक्स कंटेंट क्या देखने को मिलता है। Then हमें देखने को मिल जाता है ये C type to A type cable, जिसे आप इसे चार्ज कर सकते हैं। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है ये 33 वॉट का fast charger. That's it. Box के अंदर और कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। बाकी आता है इस फोन की तरफ, तो यार फोन देखने में काफी बढ़िया है। मार्बल काइंड ऑफ डिजाइन दिया गया, व्हाइट कलर में है। दो और कलर आते हैं, ब्लैक और गोल्डन, जो भी आप ले सकते हैं। बाकी मुझे व्हाइट कलर काफी बढ़िया लगा, इस वजह से मैंने व्हाइट कलर को ही चूज किया। और ये काफी लाइट वेट है यार, पहली बार उठाकर मुझे लगा ही नहीं कि ये फोन में फाइव थाउजेंड एमएएच पर बैटरी बहुत ही लाइट वेट है। साइड से देखिएगा काफी स्लिम है, 7.6 mm का यहाँ पर जो है थिकनेस देखने को मिल जाता है। I P fifty four का यहाँ पर जो है रेटिंग है, यानी कि वाटर डस्ट यहाँ पर जो है थोड़ा बहुत झेल लेगा ये। हालांकि पूरा पूरी वाटर प्रूफ या फिर डस्ट प्रूफ नहीं है, बट हल्का फुल्का वाटर और डस्ट ये जो है आराम से झेल लेगा। बाकी बात करते हैं पोर्ट की, तो ऊपर की तरफ आपको 3.5 ऑडियो जैक देखने को मिलेगा, सेकेंडरी माइक देखने को मिल जाता है, एयर ब्लास्टर दिया गया है। नीचे की तरफ आपको प्राइमरी माइक देखने को मिलेगा, प्राइमरी स्पीकर देखने को मिल जाता है, सी टाइप पोर्ट दिया गया है। लेफ्ट हैंड साइड में आपको सिम ट्रे देखने को मिलता है, जहां पर एट ए टाइम दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। हाइब्रिड सिम ट्रे दिया गया है।
राइट हैंड साइड में आपको वॉल्यूम बटन देखने को मिल जाता है, साथ साथ पावर बटन देखने को मिलता है और पावर बटन में ही आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया। और ये जो फिंगरप्रिंट स्कैनर ये काफी फास्ट वर्क करता है, एक्यूरेट वर्क करता है, हर बार यहाँ पर जो है फोन को अनलॉक कर देता है, कोई भी बार मुझे इशू देखने को नहीं मिला। अब बात करते हैं डिस्प्ले की, तो इसमें आपको 6.67 इंच का full H D plus P OLED AMOLED display दिया गया है, जहां पर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। रिफ्रेश रेट काफी बढ़िया है, काफी फास्ट यहाँ पर वर्क करता है। इवन 1000 नीट्स तक का ब्राइटनेस है, आउटडोर वगैरह में विजिबिलिटी आपको काफी सही देखने को मिल जाता है। ऑल ओवर देखा जाए तो यहाँ पर जो डिस्प्ले का क्वालिटी है वो काफी बढ़िया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पाएंगे। बेजल्स वगैरह भी आपको काफी कम देखने को मिलता है, नैरो बेजल्स दिया गया है। इवन यहाँ पर वाइड वन एल वन का सपोर्ट दिया गया है, यानी कि आप नेटफ्लिक्स वगैरह में फुल एचडी कंटेंट का मजा उठा पाएंगे। व्यूइंग वाला भी काफी सही देखने को मिल जाता है, कितना भी यहाँ पर टिल्ट कर दो, यहाँ पर जो वीडियो का क्वालिटी है वो जो है लॉस नहीं होता है। तो ऑल ओवर देखा जाए तो इसका जो डिस्प्ले है वो काफी बढ़िया हमें देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं इस फोन के हार्ट यानी कि प्रोसेसर के बारे में। तो इस फोन में आपको मिल जाता है मीडियाटेक का 60806 नैनोमीटर ऑक्टा कोर प्रोसेसर, जो कि जाना माना प्रोसेसर है और ये प्रोसेसर गेमिंग के लिए काफी बढ़िया है। यहाँ पर देख पाएंगे काफी बढ़िया तरीके से बीजीएमआई को ये गेमिंग में हैंडल कर ले रहा है, कोई भी लैग वगैरह देखने को नहीं मिल रहा है। 40 एफपीएस पे आप यहाँ पर जो है बड़े आराम से गेमिंग को एंजॉय कर पाएंगे। बाकी यहाँ पर जो है आपको छह जीबी का रैम देखने को मिल जाता है, जहाँ पर छह जीबी आप चाहें तो और एक्सटेंड कर सकते हैं। एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है, 5000 मिली एम्पियर का बैटरी देखने को मिल जाता है, 33 वॉट के फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बाकी जल्दी इसका जो है चार्जिंग टेस्ट वीडियो मेरे चैनल पे आ जाएगा, तो प्लीज मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। बात करें इसके 5G speed की, तो यहाँ आप देख पाएंगे डाउनलोड स्पीड जो है 630 के आसपास देखने को मिलता है और अपलोड स्पीड 62 के आसपास जो है आपको देखने को मिलेगा। तो देखा है आपने इसका जो 5G speed है वो भी काफी बढ़िया है। नेक्स्ट बात करते हैं इस फोन के सॉफ्टवेयर की। इस फोन में जो आपको आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉइड 13 देखने को मिलता है। एंड्रॉइड 14 और 15 का अपडेट प्रॉमिस किया गया है। इवन 4 साल का आपको सिक्योरिटी अपडेट प्रॉमिस किया गया है। MIUI version की बात करें तो यहाँ पर आपको जो है 14.0.1 दिया गया है और कहा गया है इसमें जो है हाइपर ओएस का अपडेट जल्दी आ जाएगा। हाइपर ओएस के बाद MIUI version हट जाएगा। हालांकि इसकी फीचर्स के बारे में मैं जो है एक्सप्लेन कर दूंगा। ब्लूटूथ की बात करें तो इस फोन में जो है काफी सारे ब्लूटूथ दिए गए, फास्ट बूट में देख पा रहे होंगे काफी सारे ब्लूटूथ दिए गए, काफी सारे जो है अनवांटेड गेम वगैरह दिए गए और स्नैपचैट भी दिया गया है, ओपेरा ब्राउजर दिया गया, पता नहीं ये किस लिए दिया जाता है यार, ओपेरा ब्राउजर अभी कौन यूज करता है। तो आप चाहें तो इसको अनइंस्टॉल कर सकते हैं, अनइंस्टॉल का ऑप्शन दिया गया है। यही नहीं, यहाँ पर जो है MIUI dialer दिया गया है, तो आप डायरेक्ट यहाँ पर वीडियो कॉल कर सकते हैं और साथ साथ कॉल रिकॉर्डिंग का भी फीचर देखने को मिल जाता है, सामने वाले को पता नहीं चलेगा आप अगर यहाँ पर कॉल रिकॉर्ड करते हैं। इवन इस फोन में जो आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। आपको सेटिंग्स में जाकर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर आपको जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के ऑप्शन में काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। आप किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं और वो आपके लॉक स्क्रीन में जो है आपको शो कर देगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। बस 10 सेकंड के लिए ये शो करता है, उसके बाद यहाँ पर जो है ये गायब हो जाता है बैटरी परसेंटेज को बचाने के लिए। बाकी यहाँ पर जो एक बार फिर से टैप कीजिएगा तो आपको फिर से जो है यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले शो हो जाएगा।
तो आफ्टर ऑल इसमें जो है आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि काफी अच्छी बात है। अब बात करते हैं इस फोन की कैमरा की। तो इस फोन में जो आपको 108 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिल जाता है। 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस दिया गया है, 2 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो लेंस देखने को मिल जाता है, 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस दिया गया है, साथ साथ सिंगल फ्लैश देखने को मिल जाता है और फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। चलते हैं इसके कैमरा इंटरफेस में और कैमरा इंटरफेस को देख लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले ही आपको देखने को मिल जाता है one X, two X, three X और 0.6 का ऑप्शन। बेसिकली यहाँ पर वाइड एंगल कैमरा 8 मेगापिक्सल का दिया गया है, तो 0.6 में आप वाइड एंगल कैमरा को एक्टिवेट कर सकते हैं। वन एक्स पे नॉर्मल इमेज कैप्चर करता है और ये जो नॉर्मल कैमरा 108 मेगापिक्सल का, यहाँ पर आप टू एक्स और थ्री एक्स में जो है लॉसलेस जो है इमेजेस कैप्चर कर सकते हैं। जी हाँ, यहाँ पर लॉसलेस इमेजेस कैप्चर होता है। आप देख पाएंगे एक इमेज जो है यहाँ पर मैंने वन एक्स पे कैप्चर किया हुआ था और ये दूसरा है टू एक्स पे और ये तीसरा है थ्री एक्स पे, और तीनों इमेजेस अगर मैं एक साथ दिखाता हूँ तो यहाँ पर देखिएगा लॉसलेस इमेजेस इसने कैप्चर किया हुआ है, यानी कि फोटो में जो है आपको कोई भी जो है पिक्सल ड्रेन होता हुआ देखने को नहीं मिलेगा। तो ये काफी अच्छी बात है। बाकी पोर्ट्रेट इमेज कैप्चर कर सकता है, वीडियो वगैरह यहाँ पर जो आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। वीडियो यहाँ पर जो है thousand eighty P thirty F S पे रिकॉर्ड करता है, चाहे वो रियर कैमरा या फिर फ्रंट कैमरा हो। इवन वाइड एंगल में भी आप जो है thousand eighty P thirty F S पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। बस यहाँ पर जो है अगर आप मैक्रो जो है वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो seven twenty P thirty F S पे आपका जो है मैक्रो वीडियो रिकॉर्ड करता है। बाकी यहाँ पर बात करते हैं 108 मेगापिक्सल के इमेजेस की। तो यहाँ पर अब मैं आपको सैंपल दिखाता हूँ। जैसे कि मैंने इस बॉक्स को जो है 108 मेगापिक्सल पे कैप्चर किया और साथ साथ सेम इमेज मैंने जो है यहाँ पर नॉर्मल मोड में कैप्चर किया। अब मैं यहाँ पर जो आपको डिटेल्स पे अगर दिखाऊं, ये नॉर्मल इमेज का डिटेल्स मैं अगर आपको दिखाता हूँ तो आप यहाँ पर देख पाएंगे 2.27 MB के आसपास जो है इसने नॉर्मल इमेज का जो है जगह लिया हुआ है, और वही सेम इमेज मैंने यहाँ पर जो है किया है 108 मेगापिक्सल पे। तो 108 मेगापिक्सल वाला यहाँ पर देख पाएंगे 8.78 MB के आसपास इसने जगह लिया हुआ है। तो बेसिकली यहाँ पर होता क्या है, ये जो स्पेस है ये जो है इमेज के हिसाब से गैदरिंग करता है। जैसे कि यहाँ पर ज़्यादा डिटेलिंग नहीं था, सिर्फ रेड कलर का बॉक्स था, तो इसने जो है 108 मेगापिक्सल पे 8.78 MB के आसपास जो है इसने जगह लिया हुआ है। बाकी आप लॉन्ग इमेजेस कैप्चर कीजिएगा तो वहां पर ये जो है और भी ज्यादा डिटेलिंग कैप्चर करेगा, 20 MB या फिर 30 MB के आसपास जो है 108 मेगापिक्सल से ये इमेज कैप्चर कर सकेगा। तो 108 मेगापिक्सल से अगर आप इमेज कैप्चर करते हैं तो थोड़ा जगह ज्यादा लेता है। बाकी यहाँ पर जो आप इमेजेस देख पा रहे होंगे, इसके रियर कैमरा से मैंने कैप्चर किया है, काफी सुंदर आ जाता है, कलर वगैरह काफी बढ़िया है। इवन पोर्ट्रेट इमेजेस भी ये काफी अच्छा कैप्चर कर ले रहा है। मैक्रो इमेजेस भी 2 मेगापिक्सल के हिसाब से यहाँ पर ठीक ठाक आ जाता है। सेल्फी भी यहाँ पर देख पाएंगे काफी बढ़िया ये कैप्चर कर लेता है और पोर्ट्रेट सेल्फी भी यहाँ पर आपको अच्छा देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर जो है मैं वीडियोस वगैरह दिखा देता हूँ।
सो, अभी जो आप ये वीडियो देख पा रहे हैं ये मैं इसके मेन कैमरा से रिकॉर्ड कर रहा हूँ 108 मेगापिक्सल का। मैक्स ये 1080p 30 fps पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है और यहाँ पर वीडियो क्वालिटी कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिल जाता है।
आवाज़ जो सुन पा रहे हैं वो इसके इंटरनल माइक से रिकॉर्ड किया गया है, तो कुछ इस तरीके का आपको साउंड भी सुनने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पर जो ई एस की बात करें तो जी हाँ, यहाँ पर ई एस दिया गया है, यानी कि स्टेबलाइजेशन है। मैं यहाँ दौड़ के दिखाता हूँ, तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके का स्टेबलाइजेशन आपको देखने को मिलेगा। अच्छा वर्क कर रहा है, स्टेबलाइजेशन में मुझे कोई भी इशू नहीं है। जूम की बात करें तो मैक्स टू मैक्स यहाँ पर जो वीडियो के दौरान आप सिक्स एक्स तक जूम कर सकते हैं। ये देख पा रहे होंगे सिक्स एक्स तक जूम, हालांकि क्वालिटी यहाँ पर जो है सिक्स एक्स तक जूम करने के बाद थोड़ा सा ख़राब हो जाता है। बाकी जूम काफ़ी स्मूथ होता है यहाँ पर। और फोकस की बात करें तो आप जो है खुद ही देख पाएंगे यहाँ पर फोकस, तो इसका फोकस भी जो है आपको सही देखने को मिलता है। अब ये जो आप वीडियो देख पा रहे हैं इसे मैं वाइड एंगल से शूट कर रहा हूँ। वाइड एंगल में एट मेगापिक्सल कैमरा दिया गया है और उस हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पर वीडियो काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड कर रहा है वाइड एंगल के हिसाब से। और यहाँ पर भी आपको ई एस मिल जाता है, यानी कि स्टेबलाइजेशन मिल जाता है। तो अगर मैं दौड़ते हुए वीडियो रिकॉर्ड करूँगा तो आपको जो है शेक काफ़ी कम नज़र आ जाएगा। और वाइड एंगल से भी आप जो है जूम कर सकते हैं। जी हाँ, यहाँ पर आपको वाइड एंगल कैमरा में टू एक्स तक जूम का ऑप्शन मिलता है। और बाकी क्वालिटी कुछ इस तरह का जूम करने के बाद देखने को मिलेगा। और यहाँ पर भी जो है जूम काफ़ी स्मूथ हो जाता है। बाकी फोकस की बात करें तो आप देख पाएंगे वाइड एंगल का भी फोकस आपको सही देखने को मिलता है।
इस फ़ोन में जो आपको मैक्रो वीडियो शूट का भी ऑप्शन मिलता है, seven twenty P thirty F P S पे आप जो है मैक्रो वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके टू मेगापिक्सल के मैक्रो कैमरा से, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो कुछ इस तरीके से आप जो है मैक्रो वीडियो भी रिकॉर्ड कर पाइएगा। और मैक्रो वीडियो में भी आपको जूम का ऑप्शन मिल जाता है टू एक्स तक का, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं स्मूथ जूम होता है और स्मूथ जूम आउट भी आपको मिल जाता है।
ये जो वीडियो है ये मैं इसके फ्रंट कैमरा से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। फ्रंट कैमरा में thousand eighty P thirty F P S पे ही ये वीडियो रिकॉर्ड करता है। फ्रंट कैमरा में सिक्सटीन मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, तो कुछ इस तरह का आपको वीडियो क्वालिटी देखने को मिलेगा। और फ्रंट कैमरा में भी मे बी ई एस दिया गया, तो मैं अगर दौड़ते हुए वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ तो आपको शेक काफ़ी कम नज़र आएगा। बाकी फोकस देख पाएंगे मेरे चेहरे के ऊपर है। और अगर मैं घूम के दिखाता हूँ, पीछे जो है डायरेक्ट सन है, तो चेहरे पे भी फोकस ने काफ़ी अच्छे तरीके से किया हुआ है और बैकग्राउंड को भी काफ़ी बढ़िया दर्शा रहा है। तो ऑल ओवर देखा जाए तो इसके फ्रंट कैमरा का वीडियो क्वालिटी भी काफ़ी सही है।
सो कैमरा इमेजेस और आपने वीडियो देख लिया होगा। यहाँ पर जो कैमरा इमेजेस है वो ठीक ठाक आपको मिल जाता है। वीडियो क्वालिटी भी जो है काफ़ी बढ़िया है, ई एस दिया गया है, यानी कि आप वीडियो वगैरह रिकॉर्ड कीजिएगा तो आपको स्टेबलाइजेशन मिल जाएगा। बाकी डिटेल कैमरा रिव्यू या फिर कैमरा फीचर वीडियो मेरे चैनल पे जल्दी आ जाएगा, तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं इस फोन के साउंड क्वालिटी की। तो यहाँ पर आपको सिंगल बॉटम फायर स्पीकर देखने को मिल जाता है, बट डॉल्बी एटमॉस का यहाँ पर जो है सपोर्ट दिया गया है। तो चलिए सुनते हैं यहाँ पर जो है इसका साउंड क्वालिटी कैसा है।
सो, जैसा कि आपने इसका साउंड सुना, मैं बोलूँगा जो है लाउड नहीं है बट क्लियरिटी काफ़ी बढ़िया है और स्पेशली डॉल्बी एटमॉस की वजह से यहाँ पर जो है साउंड में जो एक क्वालिटी रहना चाहिए ना वो काफ़ी बढ़िया है। और इवन हेडफोन लगाकर आप यहाँ पर जो है इस साउंड को और भी अच्छे तरीके से जो है सुन सकते हैं। बाकी अच्छे क्वालिटी का हेडफोन खरीदना जो है ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो अच्छे क्वालिटी का हेडफोन बाय कीजिएगा जिससे आपको जो है डॉल्बी एटमॉस का फायदा मिल सकेगा। चलिए बात करते हैं सेंसर्स की। तो इस फोन में आपको हर तरह का सेंसर देखने को मिल जाता है, temperature, accelerometer, magnetic, oriental, gyro, light, proximity, gravity, हर तरह का सेंसर यहाँ पर दिया गया है। सेंसर्स के मामले में यहाँ पर जो है कोई भी कंजूसी नहीं किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। कैमरा टू एपीआई की बात करें तो इस फोन में आपको कैमरा टू एपीआई का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, यानी कि आप मैनुअल कैमरा का इस्तेमाल कर सकते हैं। मल्टी टच के बारे में बात करें तो ये phone at a time ten multiple touch को सपोर्ट करता है, जो कि काफी अच्छी बात है। सो गाइस, अभी तक आपने पूरा वीडियो देख लिया होगा, बाकी आप इस फोन के बारे में काफी कुछ जान गए होंगे। अब मैं अपना खुद का ओपिनियन शेयर करने वाला हूँ। तो देखो यार, फोन नो डाउट काफी बढ़िया है, स्पेक्स काफी बढ़िया है, बस प्राइस थोड़ा सा ज्यादा है। नोट सीरीज को हम लोग जानते थे लो बजट की फ़ोन के हिसाब से, क्योंकि वो जो है बजट सेक्शन वाले फ़ोन होते थे, बट यहाँ पर जो है बजट से बाहर जाया जाता है। जनरली बजट सेक्शन वाले फ़ोन पंद्रह हज़ार के नीचे होने चाहिए, बट ये जो है आपका सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये प्राइस हो रहा है। हालांकि इसका प्राइस अगर पंद्रह हज़ार होता ना तो काफ़ी बढ़िया होता, मैं आंख बंद के आपको रिकमेंडेड कर देता, बट फिर भी अभी भी इसका प्राइस जो है ठीक ठाक है, क्योंकि यहाँ पर क्वालिटी वाइज काफ़ी इंप्रूवमेंट किया गया है। आपको जो है फ्रंट में एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का सपोर्ट दिया गया है। इवन यहाँ पर जो है काफ़ी लाइट वेट है, फ़ोन हाथ में लेकर लगेगा ही नहीं जी यहाँ पर जो है आपने कोई बटकर पकड़ा हुआ है। कितना लाइट वेट है, बहुत ही लाइट वेट है। मुझे ये फ़ोन पकड़ के काफ़ी अच्छा लग रहा है। इवन कैमरा इमेजेस भी इसका काफ़ी बढ़िया आ जा रहा है और वीडियो वगैरह रिकॉर्ड करते टाइम जो है शेक नहीं हो रहा है, क्योंकि इसमें ई I S दिया गया, हालांकि ओ I S नहीं है बट ई I S भी इसका काफ़ी बढ़िया वर्क कर रहा है। फ्रंट कैमरा में भी ई I S है, वाइड एंगल कैमरा में भी ई I S का सपोर्ट दिया गया है। तो यार इस हिसाब से अगर देखा जाए तो फ़ोन जो है अपने स्पेक्स के हिसाब से जस्टिफाई करता है, बट प्राइस के हिसाब से जस्टिफाई नहीं करता है। दो हज़ार रुपया थोड़ा सा महंगा है। बाकी फीचर वाइज जो है इसमें काफ़ी सारे फीचर दिए गए हैं, एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है, तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर दिया गया है, और भी इसमें बहुत सारे फीचर आए हैं जो कि मैं फीचर वीडियो लाऊंगा। तो मेरे हिसाब से जो है फ़ोन काफ़ी सही है, बस प्राइस यहाँ पर दो हज़ार रुपये ज़्यादा है। बट अगर आप रेडमी के फ़ैन हैं, डाईहार्ड फ़ैन हैं, तो डेफिनेटली आप इस फ़ोन को ले सकते हैं दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देकर। बाकी आपको जो है क्वालिटी वाइज कोई भी कमी नहीं मिलेगा, फीचर वाइज कोई भी कमी नहीं मिलेगा, काफ़ी बढ़िया यहाँ पर फ़ोन है। और स्पेशली इसका जो है स्क्रीन,
मतलब इसका स्क्रीन मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। यहाँ पर जो बेजल्स इसका काफ़ी कम है, यही चीज़ मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव कर रहा है। बाकी ऑल ओवर देखा जाए तो फ़ोन काफ़ी बढ़िया है, बस प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, यही मेरा ओपिनियन है। बाकी आपका ओपिनियन क्या है नीचे कमेंट्स में कमेंट कर सकते हैं। बाकी इससे रिगार्डिंग और भी बहुत सारे वीडियोस आएंगे, चार्जिंग टेस्ट और यहाँ पर जो है आपका फीचर वीडियो, कैमरा फीचर, काफ़ी सारे वीडियोस आने वाले हैं। तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। और भी बहुत सारे फ़ोन लॉन्च होने वाले हैं धीरे धीरे, तो उनके भी वीडियोस मेरे चैनल पे मिलते रहेंगे। तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा। बाकी मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में एक और नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technicals के साथ।